उस रात क्या हुआ था जब Sanjay Dutt से बुरी तरह डर गई थी Sridevi और साथ फिल्म ना करने की खाई थी कसम। साल उन्नीस सौ तिरानवे की बात है। Sanjay Dutt और Sridevi की फिल्म आई गुमराह, जिसे दर्शकों ने काफी प्यार भी किया। महेश भट्ट के निर्देशन में बनी इस फिल्म में Sanjay Dutt और Sridevi की जोड़ी को खूब पसंद भी किया गया। लेकिन इस फिल्म के दौरान पर्दे के पीछे एक और कहानी चल रही थी जो कि बहुत ही कम लोगों को मालूम है। Sanjay Dutt ने उन्नीस सौ इक्यासी में रॉकी फिल्म से डेब्यू किया था। सुनील दत्त और नरगिस के बेटे होने की वजह से Sanjay Dutt सभी के दुलारे थे। स्टार तो वो थे ही, रॉकी फिल्म ने संजय को सुपरस्टार भी बना दिया था। अस्सी के दशक में Sridevi इंडस्ट्री में नंबर वन एक्ट्रेसेस में शुमार थी। Sanjay Dutt का करियर अभी शुरू ही हुआ था। इसी बीच उन्नीस सौ तिरानवे में एक ऐसी घटना घटी जिसने Sridevi को हिला कर रख दिया। बताते हैं कि इस घटना के बाद Sridevi ने तय कर लिया था कि वो संजय के साथ काम नहीं करेंगी। यही नहीं, उन्होंने एक फिल्म से Sanjay Dutt को निकलवाने के लिए भी काफी कोशिश की थी। ये घटना है फिल्म हिम्मत वाले की शूटिंग की। Sridevi और जितेंद्र इस फिल्म में लीड एक्टर थे। Sanjay Dutt Sridevi के बड़े फैन रहे हैं। उन दिनों मुंबई में ही फिल्म की शूटिंग चल रही थी। Sanjay Dutt को उनके किसी दोस्त ने खबर दी कि Sridevi शूटिंग कर रही हैं। बताया जाता है कि Sanjay Dutt ने तय कर लिया था कि वो Sridevi से मिलने जाएंगे। वो फिल्म के स्टेज पर पहुंचे। हालांकि जब वहां पहुंचे तो वे काफी नशे में थे। Sanjay Dutt को सेट पर Sridevi नजर नहीं आई। ऐसे में वहां उन्हें ढूंढने लगे और देखते ही देखते सीधे Sridevi के कमरे में घुस गए। नशे में धुत Sanjay Dutt को देखकर Sridevi सहम गई। तब नशे की वजह से संजय की आंखें पूरी तरह लाल थी। Sridevi संजय को देखकर बुरी तरह से डर गई। Sridevi ने तुरंत आवाज लगाई और फिर किसी तरह से Sanjay Dutt को वहां से बाहर निकाला गया। बाद में जब एक इंटरव्यू में Sanjay Dutt से इस घटना के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, मैं उनके कमरे में जरूर गया था, लेकिन मैंने वहां उनसे क्या बात की, कैसे बर्ताव किया, मुझे कुछ याद नहीं है। उस दौर में Sridevi के करीबी रहे लोग बताते हैं कि एक्ट्रेस ने तय किया था कि वो कभी संजय के साथ काम नहीं करेंगी। तब Sridevi के सितारे बुलंदियों पर थे, इसीलिए उन्हें इससे कोई फर्क भी नहीं पड़ता था। लेकिन समय बदलते देर नहीं लगती और ऐसा एक समय भी आया जब दोनों को एक फिल्म में काम करना पड़ा। दौर बदलते ही संजय का स्टारडम आसमान की ऊंचाइयों से बात करने लगा। ऐसे में Sridevi को ना चाहते हुए भी Sanjay Dutt के साथ फिल्म जमीन साइन करनी पड़ी। हालांकि तब Sridevi ने साफ साफ कह दिया था कि संजय के साथ उन्हें फिल्म में एक भी सीन नहीं चाहिए।
फिल्म के निर्माता निर्देशक ने उनकी शर्त का ख्याल रखा। ये अलग बात है कि किन्हीं कारणों से ये फिल्म डिब्बा बंद हो गई। डायरेक्टर महेश भट्ट गुमराह फिल्म पर काम कर रहे थे। उन्होंने फिल्म में पहले ही Sanjay Dutt को कास्ट कर लिया था। संजय का सक्सेस ग्राफ तब तेजी से बढ़ रहा था। हालांकि Sridevi ही पर्दे पर नहीं चल रही थी। बताया जाता है कि जब महेश भट्ट Sridevi के पास फिल्म का ऑफर लेकर गए तब पहले ही उन्होंने फिल्म से Sanjay Dutt को निकलवाने की कोशिश की, लेकिन जब कामयाबी नहीं मिली तो उन्हें आखिरकार फिल्म साइन करनी पड़ गई। फिल्मी दुनिया के लोग बताते हैं कि गुमराह के सेट का माहौल अलग ही था। Sridevi और संजय के बीच बातचीत बंद थी। Sanjay Dutt को लेकर Sridevi के मन में कड़वाहट खूब थी। ऐसे में जब रोमांटिक सीन शूट होता तो कट बोले जाने के तुरंत बाद वह छिटक कर संजय से दूर चली जाती थी। खैर, फिल्म रिलीज हुई, जबरदस्त हिट भी साबित हुई। समय के साथ दोनों के रिश्ते पहले से बेहतर हुए, लेकिन कभी सामान्य नहीं हुए। जाहिर तौर पर एक तरफ जहां Sanjay Dutt शर्मिंदा थे तो वहीं Sridevi की नाराजगी के आगे वे कुछ नहीं कहना चाहते थे। तो दोस्तों, ये है वो घटना जिसकी वजह से संजय और Sridevi के बीच तकरार बढ़ गई थी। आपको ये घटना कैसी लगी आप ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएं। इस वीडियो के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा। Stay tuned, good bye.
दोस्तों, सब्सक्राइब करें top mast को और बेल आइकन को दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस की जानकारी पाएं सबसे पहले।